Hello my dear students, welcome करता हूं मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका। कैसे हो भाई सब? I hope English के एग्जाम के बाद आप लोगों ने पढ़ना स्टार्ट कर दिया है और अच्छे से आप लोग पढ़ाई कर रहे हो। तो अब हम लोग बात करने वाले हैं जो बच्चों हमारे पास तीन चार दिन है, इनमें हमने किस तरह से पढ़ना है। पॉसिबल है कि आप लोग ये वीडियो ट्वेंटी थर्ड फैब को ही देख रहे होंगे और पॉसिबल है बहुत सारे बच्चे इस वीडियो को ट्वेंटी फोर्थ फैब को देख रहे होंगे और हर कैटेगरी के स्टूडेंट होंगे जिन्होंने सब कुछ पढ़ लिया होगा, जिन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा और जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा होगा, या मतलब ये टेन ट्वेंटी परसेंट पे होंगे। हर एक बच्चे के लिए बात होने वाली है। देखो जब बेटा जो इस वीडियो को ट्वेंटी थर्ड फैब को देख रहे हैं किसी भी टाइम, आपके लिए थ्री प्लस वन है। थ्री मतलब सिलेबस कंप्लीशन और वन जो है सिर्फ रिवीजन, मतलब तीन दिन आपने सिलेबस को कंप्लीट करना बहुत अच्छे तरीके से, और जो लास्ट का वन डे होगा उसमें आपके जो भी वीक टॉपिक हैं उन पे आप लोग रिवाइज करोगे। और जो ट्वेंटी फोर्थ फैब को देख रहे हैं आपने तीन दिन मतलब पूरे पूरे अच्छे सिलेबस कंप्लीशन पर ही लगाने हैं। अब देखो यार, बहुत सारे बच्चे ऐसे आएंगे कि क्या सिर्फ लास्ट के चार दिन में पढ़ के मैं नाइन्टी फाइव परसेंट स्कोर कर सकता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस क्वेश्चन को पूछो, खुद से ही पूछ सकते हो और इसका आंसर आप खुद ही कर सकते हो कि ठीक है कि एक बच्चा है जो पूरे साल भर से पढ़ रहा है, चलो पूरे साल भर से छोड़ो, छह महीनों से पढ़ रहा है या तीन महीनों से पढ़ रहा है या एक महीने से पढ़ रहा है, अगर कोई लास्ट वन मंथ से पढ़ रहा है बेटा तो बहुत अच्छा स्कोर कर सकता है, थर्टी डेज से ट्वेंटी डेज से, यस श्योरली कर सकता है। बट अगर आप लास्ट के तीन चार दिन में ही पढ़ना स्टार्ट करें तो बेटा आपको देखना चाहिए पासिंग की तरफ। ट्वेंटी थ्री मार्क्स को पासिंग रेंज में बोला जाता है, आप फोर्टी तक की सोच सकते हो, सोचना भी चाहिए और ये अचीवेबल है, ठीक है। तो I know ये शुगर कोटेड बात नहीं है, सारे भैया दीदी आ रहे हैं ऐसे कर देना ऐसे कर देना, मतलब मैंने एक, कल एक वीडियो देखी तो उन्होंने बोला चार घंटे में मैं तुम्हारा पूरा वन शॉट करवा रही हूँ, NCERT करवा रही हूँ और प्रीवियस ईयर। अरे दीदी क्या ये ऐसा नहीं है कि चार घंटे में नहीं हो सकता, हो सकता तो तीन घंटे में भी हो सकता है, बट वो वही कर सकता है जिसने पहले से सब कुछ पढ़ रखा है। अगर किसी को पहले से चैप्टर आता है तो वो पूरे चैप्टर को टू एक्स में देख लेगा एक बार में, बात खत्म होगी। और NCERT उसने पहले से, जिसको पहले से कर रखे वो चार घंटे में तीन घंटे में कर सकता है, बट अगर किसी ने नहीं पढ़ रखा तो वो चार घंटे में NCERT question previous year question नहीं कर सकता। आप इस बात को मान के चलिए, ठीक है। और वन शॉट तो प्रैक्टिकल बात करते हैं इस वीडियो में। प्रैक्टिकल बात यह बेटा, जिन बच्चों ने सब कुछ कर रखा है पहले से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन NCERT, तो मैं आपको बोलूंगा बेटा आपको NCERT लाइन बाय लाइन पढ़ लेनी चाहिए, सैंपल पेपर लगा लेने चाहिए, ठीक है। और जो भी आपको वीक पॉइंट लगता है आप उन पे जाओ। जो बच्चे मिडवे में हैं, जो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें, उनके लिए उनको ये वीडियो देखनी चाहिए और इन बच्चों को ये वीडियो अभी छोड़ देनी चाहिए। बेटा आप लोग पढ़ो अपना, जैसे जो जो वीक टॉपिक उनको स्ट्रॉन्ग करो, कोशिश करो आ, सारे के सारे, मतलब दो तीन आप लोग सैंपल पेपर लगा लो, NCERT लाइन बाय लाइन पढ़ लो और NCERT के सारे क्वेश्चन हाथों से कर लो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप पहले ही करके आ चुके होंगे। अब अगले पॉइंट पे आते हैं बेटा। इस वीडियो में कुछ नोट्स की बात करूंगा, हर वीडियो में नोट्स की बात करता हूं और जो मैंने नोट्स बच्चों को दे रखे हैं वो अच्छे नोट्स हैं, आप लोग उनका फायदा उठा सकते हो। और बढ़िया बात अपने नोट्स की है कि हर एक नोट्स की वीडियो बनी हुई है। तो और मोस्टली बच्चे मेरे को फोटो भेजते हैं, वो क्या करते हैं कि मेरे नोट्स को सामने खोलते हैं और सामने वीडियो चल रही होती है और वो उस टॉपिक को समझ रहे होते हैं। तो आपका टाइम सेविंग के लिए बहुत सही है कि सारे के सारे नोट्स आपके पास हो। और एक वीडियो बना रखी है Chemistry एक्सपोज करके, इसमें Chemistry के इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रखे हैं जहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस सबसे ज्यादा है, तो आप इन दोनों को वीडियो को देख लेना।
अब अच्छा आज ठीक है, कल लाइव नहीं आया, आज मैं लाइव आऊंगा DHAIRAV ACADEMY पे, और इसमें ऐसे ही होगा, फर्स्ट डे मैं Physical Chemistry के सारे के सारे लगभग 100 क्वेश्चन कराऊंगा, नेक्स्ट डे Inorganic Chemistry के लगभग 75 क्वेश्चन कराऊंगा, और उससे नेक्स्ट डे Organic Chemistry के लाइव क्वेश्चन कराने वाला हूं। तो यहां पर लाइव होगा, और हमारे इस चैनल पे that is Chemistry Guruji 2.0 पे हम लोग रिकॉर्डेड कंटेंट करने वाले हैं। तो आप इसको सब्सक्राइब कर लो, और नोट्स के लिए हमारा चैनल है Bharat Panchal Sir के नाम से। कम टू द पॉइंट, जो बच्चे बिल्कुल जीरो पे हैं बेटा आप वन शॉट देख लो, और उसके बाद इंपॉर्टेंट NCERT का क्वेश्चन लगा लो, आप बहुत कॉन्फिडेंस फील करोगे। और जो बच्चे मीडियम पे हैं बेटा उनको मैं बोलूंगा 30 मिनट्स हर एक चैप्टर की रिवीजन वीडियो वो शॉर्ट नोट्स के साथ में रखना, क्योंकि शॉर्ट नोट्स में ना सब कुछ ठीक से कवर है, बोर्ड्स के लिए सब कुछ लिखा हुआ है, और उन्हीं को एक्सप्लेन करके 30 मिनट्स की वीडियो बना रखी है। और उसके बाद Previous Year Question लगाओ 3 टू 4 टाइम्स। सर 3 टू 4 टाइम्स पॉसिबल है? देखो यार, अगर आप नोट्स को सामने रख के 30 मिनट्स रिवीजन वीडियो को टू एक्स पे देख सकते हो, दो बार देख लेना, तो टू एक्स पे देखोगे तो ये वीडियो 15 मिनट की रह जाएगी, और दो बार देखोगे तो ठीक है 30 मिनट में हो जाएगा। उसके बाद Previous Year Question लगभग हर एक चैप्टर के 1 घंटे के हैं, ठीक है, तो इसको 3 टू 4 टाइम्स किया जा सकता है। और जो प्रो है बेटा, अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप लोगों को NCERT लाइन बाय लाइन पढ़ना चाहिए, NCERT का क्वेश्चन बाय क्वेश्चन करना चाहिए, बट पहले Previous Year Question करने चाहिए। NCERT के क्वेश्चन मतलब मुझे लगता है इतने ईजी नहीं होते हैं, ठीक है ना, और एग्जाम्पलर के एमसीक्यू जरूर कर लेना। अब पॉइंट पे आते हैं, तो ये हमारा पूरे का पूरा क्या रहने वाला है भैया, सिलेबस रहने वाला है, है ना। Solution, electrochemistry, chemical kinetics, D and F block, coordination compound and haloalkane, haloarene, alcohol, phenol ether, aldehyde, ketones, carboxylic acid, amines and biomolecules. देखो जो भी बच्चा चाहता है अच्छे से पास होना, तो मैं उनको बोलूंगा पहले आपको ये पढ़ना चाहिए और फिर आपको ये पढ़ना चाहिए। और सिर्फ इनसे भी नहीं, मतलब एक दो क्वेश्चन शायद आपको लग सकता है अरे यार ये क्या हो गया, पॉसिबिलिटी बनती है। तो आप लोग क्या कर सकते हो बेटा, Organic Chemistry का सबसे ईजी चैप्टर है जो बिल्कुल थ्योरी है वो है बायोमोलिक्यूल। उसके बाद नेक्स्ट इजी चैप्टर ये छोटा सा है, अमाइंस है, मतलब इसको इजीली कवर किया जा सकता है। उसके बाद आप इस पे चलोगे, मतलब ऑर्गेनिक को इस तरह चलना है, पहले बायोमोलिक्यूल, फिर अमाइंस, फिर हैलोअल्केन हैलोरिन और फिर इन दोनों पे। आप जो बच्चे बिल्कुल एंड वाले हैं, लास्ट के 8-10 दिन से पढ़ना स्टार्ट करें, आप इस चैप्टर को चाहो छोड़ भी दो, ठीक है, थोड़ा सा पढ़ लेना इसके सारे नेम रिएक्शन और 30 मिनट्स रिवीजन वीडियो को एक दो बार देख लेना। बाकी आपके 9 चैप्टर तो बहुत अच्छे होने चाहिए। सर छोड़ने की बातें क्यों कर रहे हो, प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ बेटा मैं, मैं नहीं कह रहा छोड़ दो ही, अगर आपको पहले से है तो आप इसको निपटाओ, बट बिल्कुल ही लास्ट में तो मैं आपको बोलूंगा कि यार ठीक है इनको अच्छे से कर लो, इसको थोड़ा सा वीक भी रहने दो, ठीक है। इन 9 चैप्टर को भी अगर आप अच्छे से कर लोगे तो 62 मार्क्स बनते हैं, है ना, बहुत सही से अगर आपके हो गए तो 50 डन है, 30 आपके प्रैक्टिकल में डन है, तो 80 यहां से बन जाएंगे, ठीक है। अब come to the point, okay, I think तो जो आपका डे 1 है, डे 1 पे आप लोग क्या करने वाले हो, आप 29 मार्क्स के लिए जाने वाले हो। उसमें क्या होगा, पूरी की पूरी Physical Chemistry निपटाओगे, 30 मिनट से Physical Chemistry निपटाओ और Previous Year Question करो। और मैंने इनके लिए न्यूमेरिकल्स की वीडियो बना रखी है बेटा, इसके लिए मैंने डिफरेंसेस की वीडियो बना रखी है और ग्राफ्स की वीडियो बना रखी है, इनको अच्छे से देख लेना, ठीक है। सर थ्योरी, बेटा थ्योरी आपकी Previous Year Question में सारी कवर हो जाएगी, और जो 30 मिनट्स वीडियो देखोगे उसमें भी सारी की सारी थ्योरी अच्छे से एक्सप्लेन कर रखी है। ऑर्गेनिक एक चैप्टर उठा लेना, अमाइंस, पहले दिन, क्योंकि बहुत छोटा सा चैप्टर है, ऑर्गेनिक का सबसे छोटा चैप्टर ये है और दो तीन कंसेप्ट से ही क्वेश्चन बनते हैं। अब आ जाओ आप लोग डे टू पे। डे टू पे आप लोग इनऑर्गेनिक Chemistry पे ध्यान दोगे, ये भी सिर्फ पढ़ने वाली बातें हैं इसके अंदर। अच्छा, इसमें ये नहीं पढ़ोगे आप लोग, हेलोअल्केन हेलोरिन को नहीं पढ़ने वाले हो आप लोग। इस दिन क्या पढ़ोगे, D and F block element, coordination compound and biomolecule. इस दिन हमने पूरा थ्योरी को दिया है, ठीक है। और अगर आप इसको अच्छे से कर लेते हो तो आपकी कितने नंबर की तैयारी बन जाती है बेटा, यहाँ से यहाँ से आप ट्वेंटी वन मार्क्स अपने सिक्योर कर सकते हो, ठीक है। अब आ जाते हैं डे थ्री पे। डे थ्री पे आप लोग क्या पढ़ोगे बेटा, यहाँ पर बायोमोलिक्यूल की जगह आप लोगों ने स्टार्टिंग करनी है हेलोअल्केन से, हेलोअल्केन एंड हेलोरिन से, हेलो अल्केन्स एंड हेलोरिन्स, और उसके बाद अल्कोहल फिनोल ईथर। बिल्कुल भी नहीं आता चैप्टर तो वन शॉट देखो, और अगर थोड़ा बहुत भी आता है तो थर्टी मिनट्स के बाद Previous Year Question देखो, वहां से आपको इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर होने लगेंगे। उसके बाद क्या करोगे बेटा, एल्डिहाइड कीटोन, अगेन मैं बोल रहा हूं अगर आपके पास टाइम है, अगर आपके पास चार दिन है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज आप लोग ऑर्गेनिक Chemistry में कंसेप्ट वाइज जाओ। ऑर्गेनिक Chemistry कंसेप्ट वाइज का मतलब क्या है कि पहले ऑर्गेनिक Chemistry की सारी के सारे आप लोग नेम रिएक्शन देखोगे, उसके बाद ऑर्गेनिक Chemistry के Previous Year कन्वर्जन देखोगे। बेटा इतने मुश्किल नहीं है, लगभग मतलब तीस तक Previous Year Question है कन्वर्जन से रिलेटेड और लगभग तीस मिनट की ही वीडियो है। उसके बाद आप लोग देखोगे टेस्ट टू डिस्टिंग्विश, एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ वाले क्वेश्चन। एसिडिक बेसिक स्ट्रेंथ में क्या होता है आ, कि अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, है ना, और अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो एसिडिक स्ट्रेंथ घट जाएगी, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, इस तरह से। और कुछ कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं और वो अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ Previous Year Question से सारे के सारे कवर किए जा सकते हैं, ठीक है ना। और रही बात बेटा जी केस स्टडी की, अगेन मैं बोल रहा हूँ केस स्टडी आप लोग कितनी भी पढ़ लीजिए वो आपको एग्जाम में नहीं ही मिलेगी, पॉइंट नंबर वन। तो आपको अच्छा है कि इन पे अच्छे से फोकस करो हर एक चैप्टर के बारे में। अब दूसरे पॉइंट पे आ जाते हैं कि पेपर कितना मुश्किल आएगा। देखो यार, इंग्लिश का पेपर जब बच्चे दे के आए हैं तो 99.99% बच्चों ने बोला है कि इंग्लिश के सैंपल पेपर से इजी था इंग्लिश का फाइनल पेपर। तो हम यही होप करके चलते हैं कि हमारा Chemistry में भी यही रहने वाला है। बेटा पिछले साल को अगर छोड़ दो, दैट इज दो हज़ार बाईस तेईस, उसमें थोड़ा सा Chemistry टफर साइड था। Chemistry हमेशा पीसीएम में सबसे इजी आता है, सबसे इजी Chemistry होती है, तो हम इसी होप के साथ जा रहे हैं। और ये भी नहीं है, एक वो कहावत है ना, hope for the best be ready for the worst. हम तो सब कुछ कर ही रहे हैं, हम छोड़ तो कुछ रहे ही नहीं है, ठीक है। और जब Physical Chemistry वाला दिन है उस दिन आप Previous Year के एमसीक्यू भी करोगे और वो किया जा सकता है, इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। आप पंद्रह सोलह घंटे जो पढ़ाई कर रहे हो उसमें Previous Year MCQ कर सकते हो। इनऑर्गेनिक Chemistry के लिए जाओगे तो उसके Previous Year MCQ आपको करने हैं, ठीक है। और बेटा कुछ सिलेक्टेड सी लाइन होते हैं, उन सिलेक्टेड सी लाइन पे आप लोगों को एक्स्ट्रा फोकस करना है। लाइक like, मैं आपको बोलता हूं, जैसे डी एंड एफ ब्लॉक में क्वेश्चन आ जाता है कि वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो करते हैं, ये क्यों शो करते हैं, due to the participation of NS and N minus one D electrons, due to small energy gap. Lanthanoid contraction क्या होता है, जब हम लेफ्ट राइट जाते हैं साइज जो है डिक्रीज करते हैं। बेटा वही एक लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन वाला क्वेश्चन आपको पांच छह बार मिल जाएगा Previous Year Question में, है ना। तो Previous Year Question की अगर मैं बात करूं तो आपको बीस तीस क्वेश्चन ही नए टाइप के मिलते हैं, बाकी तो फिर वो रिपीट होने लगते हैं। अगर एक चैप्टर में सौ क्वेश्चन है तो ये मत सोचा करो सौ सारे के सारे अलग क्वेश्चन है, ठीक है, उसमें मोस्टली क्वेश्चन रिपीट ही हो रहे होते हैं। हाँ, एक क्वेश्चन जितनी बार रिपीट हो रहा होता है उसको तुम लोग उतना ज्यादा ध्यान से पढ़ोगे, ठीक है। और दिल पे पत्थर रखो, एक महीने के लिए इंस्टाग्राम रील्स बंद कर दो। और एग्जाम डेज में मैं भी कोई रील इसीलिए नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है अगर मैंने डाली तो मैं बच्चों को रोक कैसे सकता हूँ कि भाई तुम ये देखो या ना देखो, ठीक है। इंस्टाग्राम रील्स बिल्कुल बंद कर दो। और इवन, अ, यूट्यूब पे भी वीडियो तभी देखो यार अगर तुम्हारे पास पढ़ने के लिए कंटेंट नहीं है। अगर आप नोट्स से पढ़ सकते हो पढ़ो, पचास स्ट्रेटेजीज देखने से नंबर नहीं आएंगे, मैं दोबारा बोल रहा हूँ। आप क्यों बना रहे हो? क्योंकि देखो बेटा तुम लोग डरे हुए हो। मेरा ये मतलब बनता है कि मैं तुम्हें मोटिवेट करूं और तुम्हें सही तरीके से गाइड करूं कि इस तरह से पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है। तो अगेन मैं बोलूंगा पचास स्ट्रेटेजी देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पढ़ने की जरूरत है, है ना। और सिंपल अगर मैं हर वीडियो का सार बोलूं, आपको हर एक चैप्टर की थ्योरी कवर होनी चाहिए, वो अपने नोट्स से कर लो, मेरे नोट्स से कर लो, किसी एक्स वाई जी टीचर के नोट्स से कर लो, हर एक चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, हर एक चैप्टर के प्रीवियस ईयर एमसीक्यू कर लो। जो बच्चे लास्ट के पढ़ने वाले हैं, लास्ट हफ्ते भर से दस दिन से पढ़ने वाले हैं, ये इस वीडियो का सार है। और अगर आपका सिलेबस हो चुका है, आप लोग कॉन्फिडेंट हो सिलेबस पे, तो आप सैंपल पेपर लगाओ, ऐसे ही सैंपल पेपर मत लगाओ, ठीक है। चलो that's all in this video, मिलते हैं जल्दी। कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बता देना, हर एक कमेंट में ध्यान से पढ़ रहा हूँ भाई, और तुम्हारी प्रॉब्लम से रिलेटेड ही वीडियो आ रही है और आएंगी भी। लाइव कंटेंट के लिए DHAIRAV ACADEMY को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और इसको भी सब्सक्राइब रखना क्योंकि आज से इस पे भी पढ़ाई की वीडियो भी आने वाली है। वैसे तो सब, सारी लाइब्रेरी कंप्लीट है। चलो बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care, जय हिंद।